मेरे प्यारे देशाचीयों, नमस्कार, मन की बात में एक बार फिर आप सब का स्वागत है, ऐसàng तो मन की बात हर महिने के आखिरी रभी बार को होता है, लेकिन इस बार एक सब्ता पहले ही हो रहा है। आप सब जानते ही हैं अगले हपते मैं अमेरिका में रहूंगा और वहां बहुत सारी भागदोर भी रहेगी और इसलिए मैंने सोचा वहां जाने से पहले आप से बात करनों और इससे बढ़िया क्या होगा जनता जनारदन का आशिरवाद आपकी प्रेणा मेरी उर्जा भी ब बड़ा काम किया मन की बात के कितने ही स्रोता अपनी चिठियों में बहुत सारी प्रसंसा करते हैं कोई कहता है यह किया कोई कहता है वो किया यह अच्छा किया यह जादा अच्छा किया यह बढ़िया किया लेकिन मैं जब भारत के सामान्य मानमी के प्रयास उनकी मेहनत उनक हमने आप अभिभूत हो जाता हूं बड़े से बड़ा लक्ष हो कठिन से कठिन चुनोती हो भारत के लोगों का सामुहिक बल सामुहिक शक्ति हर चुनोती का हल निकाल देता है अभी हमने दो-तीन दिन पहले देखा कि देश के पस्चिमी छोर पर कितना बड़ा साइक्लोन आय तेज चलने वनी हवाएं तेज बारीश साइक्लोन विपर जोई ने कठिना कुछ तहस नहस कर दिया लेकिन कठिके लोगों ने जिस हिम्मत और तयारी के साथ इतने खतरनाक साइक्लोन का मुखाबला किया वो भी उतना ही अभूतुर्व है दो दिन बाद ही कठिके लोग अ अशाडी बीश कच में वर्षा की सरवात का प्रतीक मना जाता है मैं इतने साल कच आता जाता रहा हूं वहां के लोगों के सेवा करने का मुझे सवभागे भी मिला है और इसके लिए कठिके लोगों का होसला और उनकी जिजी विशा के बारे में मैं अच्छी तरह जानता जिनासकारी भूकम के बाद जिस कच के बारे में कहां जाता था वो कभी उठ नहीं पाएगा अज वही जिला देश के तेजी से विक्सित होते जिलों से एक है मुझे विश्वास है साइकलोन विपरजोय ने जो तबाही मचाई है उससे भी कच के लोग बहुत तेजी से वंधन की जो ताकत विक्सित की है वो आज एक उधान बन रही है प्राकृतिक आपनाओं से मुकाबला करने का एक बड़ा तरीका है प्रकृति का सवरक्षा आजकल मौन्सून के समय में तो इस दिशा में हमारी जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है इसलिए ही आदेश जैसे अभियानों के जरिये सामुही प्रयास कर रहा है पिछले महिने मन की बात में ही हमने जल सवरक्षन से जूड़े स्टार्टप की चर्चा की इस बार भी मुझे चिठी लिखकर कई ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जो पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए जी जान से लगे हैं ऐसे ही एक साती है यूपी के बांदा जिले के तुलसिराम यादव जी तुलसिराम यादव जी लुकतरा ग्राम पंचायत के प्रधान है आप भी जानते हैं कि बांदा और बुंदेल खंड शेत्र में पानी को लेकर कितनी कठिनाईया रही है इस चनोत से पार पाने के लिए तुलसे राम जी ने गाउं के लोगों को साथ लेकर इलाके में 40 से ज्यादा तालाब बनवाए हैं तुलसे राम जी ने अपनी मुहिम का आधार बनाया है खेत का पानी खेत में गाउं का पानी गाउं में आज उनकी महनत का ही नतीजा है कि उनके गाउं में भूजल्द स्तर सुधर रहा है ऐसे ही यूपी के हापूर जिले में लोगों ने मिलकर के एक विलुक्त नदी को पुनर्जी भी किया है यहां काफी समय पहले नीम नाम की एक नदी हुआ करती थी समय के साथ लुप्त हो गई लेकिन स्थानियस मुर्तियां और जन कथाओं में उसे हमेशा याद किया जाता रहा आखिर कर लोगों ने अपनी इस प्राकृतिक धरोहर को फिर से सजीव करने की ठानी लोगों के सामुहिक प्रयास से अमनीम नदी फिर से जिवन्त होने लगी है नदी के उद्गम स्थल को अम्रुद सरोवर के तौर भी विक्सित किया जा रहा है साथियों ये नदी नहेर सरोवर ये केवल जलस्रोध ही नहीं होते हैं बलकि इनसे जीवन के रंग और भावनाय भी जुड़ी होती हैं ऐसा ही एक द्रश्य भी कुछी दिन पहले महराष्ट में देखने को बिला ये इलाका जादातर सुखे की चपेट में रहता है पांच दसक के इंतजार के बाद यहां निलवंडे डेम की कैनाल का काम अब पुरा हो रहा है कुछ दिन पहले टेस्टिंग के दौरां कैनाल में पानी शुड़ा गया था इस दौरां जो तस्वीरें आई वह वाकई भावुक करने वाली थे गाउं के लोग ऐसे जुम रहे थे जैसे होली दिवाली का त्योहार हो साथियों जब प्रबंधन की बात हो रही है तो मैं आज चत्रपती सिवाजी महराज को भी याद करूँगा चत्रपती सिवाजी महराज की वीरता के साथ ही उनकी गवर्नेंस और उनके प्रबंध काउसल से भी बहुत कुछ सिखने को मिलता है विशेशकर जल प्रबंधन और नवसेना को लेकर चत्रपती सिवाजी महराज ने जो कार्य किये वो आज भी भारतिय इतिहास का गवर बढ़ाते हैं उनके बनाए जलदूर्ग इतनी सताब्दियों बाद भी समंदर के बीच में आज भी शान से खड़े हैं इस महने की शुरुआत में ही चत्रपती सिवाजी महराज के राजय विशेक के 350 वर्ष पूरे हुए हैं इस अउसर को एक बड़े पर्व की रुप में मनाया जा रहा है इस दोरान महरास के राइगड केले में इस से जुड़े भव्य कार्खमों का आयोजन किया गया मुझे आध है कई वर्ष पहले 2014 में मुझे राइगड जाने उस पवित्र भूमी को नमन करने का सौभागे मिला था यह हम सब का कर्टब है कि उस आउसर पर हम चत्रपती सिवाजी महराज के प्रमंद काउशल को जाने उनसे सीखे इससे हमारे भीतर हमारी विरासत पर गर्व का बोध भी जगेगा और बविश के लिए कर्टब्यों की प्रेणा भी मिलेगी मेरे प्यारे देश वाच्यों आपने रामाएड के उस नन्नी गिलहरी के बारे में जरूर सुनाख होगा जो राम से तु बनाने में मदद करने के लिए आगे आई थी कहने का मतलब ये कि जब नियत साफ हो प्रयासों में इमानदारी हो तो फिर कोई भी लक्ष कठिन नहीं रहता भारत भी आज इसी नेक नियत से एक बहुत बड़ी चुनावती का मुकाबला कर रहा है ये चुनावती है टीबी की जिसे छैरोग भी कहा जाता है भारत ने संकल्प किया है दो हजार पचीश तक टीबी मुक्त भारत बनाने का लक्ष बहुत बड़ा जरूर है एक समय था जब टीबी का पता चलने के बाद परिवार के लोग ही दूर हो जाते थे लेकिन ये आज का समय है जब टीबी के मरीज को परिवार का सदर से बनाकर उनकी मदद की जा रही है इस अक्षय रोक को जड़ से समाप्त करने के लिए निक्षय मित्रों ने मोर्चा सभाल लिया है देश में बहुत बड़ी संख्या में विभिन्द सामाजिक समस्ताय निक्षय मित्र बनी है गाउं देहात में पंचायतों में हजारों लोगों ने खुद आगया कर टीबी मर मरीजों की मदद के लिए आगे आए हैं इस जन्भागीदारी ही इस अभ्यान की सबसे बड़ी ताकत है इसी भागीदारी की वज़े से आज देश में दस लाग से जादा टीबी मरीजों को गोड लिया जा चुका है और यह पुन्य का काम किया है करीब करीब 85,000 निक्षय म मित्रों ने मज़े खुशी है कि देश के कई सर्पंचों ने ग्राम प्रधानों ने भी यह बिड़ा उठा लिया है कि वो अपने घाउं में टीबी को समाप्त करके ही रहेंगे नैनिताल के एक गाउं के निक्षय मित्र स्रिमान दिकर्सी मेवाडी जी ने टीबी के छे मरीजों को गोड लिया है ऐसे ही कि नोर की एक ग्राम पंचायत के प्रधान निक्षय मित्र स्रिमान ज्ञानसी जी भी अपने ब्लॉक में टीबी मरीजों को हर जरूरी सहायता उप्रब्त कराने में जूटे हैं भारत को टीबी मुक्त बनाने की मुहिम में हमारे बच्चे और युवासाधी भी पीछे नहीं है हिमाचल प्रदेश के उना की साथ साल की बेटी नलीनी सी का कमार देखिए बिटिया नलीनी अपनी पॉकेट मनी से टीबी मरीजों की मदद कर रही है आप जानते हैं कि बच्चों को गुल्लक से कितना प्यार होता है लेकिन एमपी के कटिनी जिले की 13 साल की मिराक्षी और पच्चिम मंगाल के डायमंड हार्बर के 11 साल के बश्वर मुखर जी दोनों ही कुछ अलगी बच्चे हैं इन दोनों बच्चों ने अपनी गुल्लक के पैसे भी टीबी मुक्त भारत के अभ्यान में लगा दिये हैं ये सभी उधारन भावकता से भरे होने के साथ ही बहुत प्रेरग भी हैं कम उम्र में बड़ी सोच रखने वाले इन सभी बच्चों की मैं रदय से प्रसंसा करता ह मेरे प्यारे देश वासियों हम भारत मासियों का स्वभाव होता है कि हम हमेशा नए विचारों के स्वागत के लिए तयार रहते हैं हम अपनी चीजों से प्रेम करते हैं और नई चीजों को आत्मसाथ भी करते हैं इसी का एक उधान है जपान की तकनीक मिया वाकी अगर किसी जगर की मिटी उबजाओं नहीं रही हो तो मियावा की तक्नीक उस खेत्र को फिर से हरा भरा करने का बहुत अच्छा तरीका होती है मियावा की जंगल तेजी से फैलते हैं और दो तिन दसक में जैव विविद्रता का केंदर बन जाते हैं अब इसका प्रसार बहुत तेजी से भारत के भी अलग-अलग हिस्सों में हो रहा है हमारे हाँ केरला के एक टीचर स्रिमार राफी रामनाज जी ने इस तक्नीक से एक इलाके की तस्वीर ही बदल दी दरसल रामनाज जी अपने स्टूनेंट्स को प्रक्रती और परियावरन के बारे में घहराई से समझाना चाहते थे इसके लिए उन्होंने एक हर्बल गार्डन ही बना ड़ा उनका एक गार्डन अब एक बायो डारोसिटी जोन बन चुका है उनके इस कामियाबी ने उन्हें और भी प्रेणा दी इसके बाद राफी जी ने मियावा की तकनीक से एक मिनी फॉरेस्ट यानि छोटा जंगल और इसे नाम दिया विद्यावनम अब इतना खुबश्रण नाम तो एक सिक्षक ही रख सकता है विद्यावनम रामनाज जी के इस विद्यावनम में चोटी सी ज जगाए गए उनके स्टूडन्स भी इनके रख रखाव में उनका हाथ बटाते हैं इस खुबस्वरत जगह को देखने के लिए आसपास के स्कूली बच्चें आमनागरीक काफी भीडू मरती हैं मियावा की जंगलों को किसी भी जगर यहां तक की शहरों में भी आसानी से उ गाटन किया था कच्च में भी 2001 के भूकंप में मारे गए लोगों की याद में मियावा की पद्धती से स्मृतिवन बनाया गया है कच्च जैसी जगह पर इसका सफन होना यह बताता है कि मुश्किल से मुश्किल प्राकृतिक परिवेश में भी यह तकनिक कितनी प्रभावी है इसी तरह अंबाजी और पावागड में भी मियावा की मैथर से पौधे लगाए गए हैं मुझे पता चला है कि लखनों के अलीगंज में भी एक मियावा की उद्ध्यान तयार किया जा रहा है पिछले चार साल में मुंबई और उसके आसपास के इलाकों में ऐसे 60 से ज्य इसका बड़े पैमाने पर उप्योग हो रहा है मैं देश वास्यों से खासकर शहरों में रहने वाले लोगों से आग्र करूंगा कि वे मियावा की पद्दक्ति के बारे में जरूर जानने का प्रयास करें इसके जरिये आप अपनी धर्ति और प्रक्रिति को हरा भरा और स्व क्रेटर के कारण तो कभी जी ट्विंटी के शांदार आयोजनों के कारण कुछ समय पहले मैंने मन की बात में आपको बताया था कि कैसे कश्मीर के नादुरू देश के भार भी पसंद किये जा रहे हैं अब जम्मु कश्मीर के बारा मुला जिले के लोगों ने एक कमाल कर द को एक आउसर के रुप में लिया यहां बड़ी संध्या में लोगों ने डेरी का काम शुरू किया इस काम में सबसे आगे यहां की महिलाया आई जैसे कि एक बहन है इश्रत नभी इश्रत एक ग्रेजुएट है और इन्होंने मीर सिस्टर्स भाम शुरू किया है उनके डेरी की फाम से हर दिन करीब 150 लीटर दूद की विक्री हो रही है ऐसे ही सोपोर के एक साथी है वसीम अनायत वसीम के पास दो दरजन से ज्यादा पशु है और वो हर दिन 200 लीटर से ज्यादा दूद बेचते हैं एक और युवा आबिद हुसेन भी नेरी का काम कर रहे हैं इनका क काम भी खूब आगे बढ़ रहा है ऐसे लोगों की मेहनत की वज़त से ही आज बारा मुला में हर रोज साड़े पांच लाख लीटर दूद उत्पादन हो रहा है पूरा बारा मुला एक नई स्वेत क्रांती की पहचान बन रहा है पिछले धाई तीन वर्सों में यहां 500 से ज्यादा डेरी उनिट्स लगी है बारा मुला की डेरी इंडस्ट्री इस बात की गवां है कि हमारे देश का सकती है मेरे प्यारे देश स्वाक्षियों इसी महने खेल जगत से भारत के लिए कई बड़ी खुश खबरी आई है भारत की टीम ने पहली बाग विमेंस जूनियर एशिया कप जीत कर तेरंगे की शान बढ़ाई है इसी महिने हमारी मैंस होकी टीम ने भी जूनियर एशिया कप जीता है इसके साथ हम इस टूनामेंट के इतिहात में सबसे अधीक जीत दरजे करना वाले टीम भी बन गए हैं जूनियर सूटिंग वालकप उसमें भी हमारी जूनियर टीम ने भी कवाल कर दिया भारती टीम ने इस टूर्णामेंट में पहला स्थान हासिल किया है इस टूर्णामेंट में कुल जितने गोल्ड मेडल्स थे उसमें से 20 परसंट अखेलिए भारत ने खाते माये इसी जून में एशियन अंडर 20 अथलेटिक चेंपिन भी हुई इसमें भारत पदक तारिका में 45 देशों में टॉप तीन में रहा साथ्यों पहले एक समय होता था जब हमें अंतराश्ट्री आवेजनों के बारे में पता तो चलता था लेकिन उसमें अक्सर भारत का कहीं कोई नाम नहीं होता था जगनाज मैं केवल पिछले युवाओं की असली ताकत है ऐसे कितने ही खेल और प्रतियोगीता है जहां आज भारत पहली बार अपनी मवजूद्गी दर्ज करवा रहा है जैसे कि लॉंग यंप में स्रीशंकर मुरली ने पैरिस डायमंड लीग जैसे प्रतिश्टित आयुजन में देश को ब्राउं द सभलता हमारी अंडर सेमेंटी वुमेन रेस्लिंग टीम ने करगिस्थान में विदर्ज की है मैं देश के इन सभी अतलेट्स उनके पैरेट्स और कोचिश सबको उनके प्रयासों के लिए बहुत बदाई देता हूं साथियों इंटरनेशनल आयोजनों में देश की सभलता के पीछे राष्ट्रिय स्तर पर हमारे खिलाडियों की कड़ी मैनत होती है आदेश के अलग लग राज्यों में एक नए उत्सा के साथ खेलों के आयोजन होते हैं इन से खिलाडियों को खेलने जीतने और हार से सिखने का मौका मिलता है जैसे अभी उत्तरपदेश में खेलों या उनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन हुआ इसमें युवाओं में खुब उत्सा और जोस्त देखने को मिला इन खेलों में हमारी युवाओं ने 11 रिकॉर्ड्ड तोड़े हैं इन खेलों में पंजाब उनिवर्सिटी अमरिच सर की गुरू नानक देव उनिवर्सिटी और स्टोरिज भी सामने आती हैं खेलो इंडिया युनिवर्सिटी गेम्स में रोविंग स्पर्धा में असम की कॉटन युनिवर्सिटी के अन्यतम राजकुमार ऐसे पहले दिव्यां खिलाडी बने जिनों ने इसमें हिस्सा लिया बरकत्तुला युनिवर्सिटी की नीधी फव नारे को एंकल इंजरी के चलते पिछले सार बंगलूरू में निराशा हाट लगी थी लेकिन इस बार वे स्टैपल चेस्ट के गोल मेडलिस्ट बने हैं बर्दवान युनिवर्सिटी की सरस्विती कुंडू अपनी कबड़ी टीम की कैप्टेन है वे कई मुश्किलों को पा मेरे प्यारे देश्वास्यों 21 जुन भी अब आही गई है इस बार भी विश्व के कोने कोने में लोग अंतर राष्ट्य योग दिवस का उत्सुक्ता से इंतजार कर रहे हैं इस वर्ष योग दिवस की थीम है योगा फर्वसुध है कुटम कम यानि एक विश्व एक जान के लिए योग योग की उस भावना को व्यक्त करता है जो सब को जोडने वाली और साथ लेकर चलने वाली है हर बार की तरह इस भार भी देश के कोने कोने में योग से जुड़े कारकम आयोजित किये जाएंगे साथ को इस बार मुझे नियोर्क के सयुक्त राष्ट मु पर भी योग दिवस को लेकर गजब का उत्साह दिख रहा है साथियों मेरा आप सभी से आगर है कि आप योग को अपने जीवन में जरूर अपनाएं इसे अपनी दिन चर्या का हिस्सा बनाएं अगर अब भी आप योग से नहीं जुड़े हैं तो आने वाली 21 जून इस संक गल्प के लिए बहुत बहतरीन मुका है योग में तो वैसे भी ज्यादा ताम जाम की जरूरती नहीं होती है देखिए जब आप योग से जुड़ेंगे तो आपके जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन आएगा मेरे प्यारे देश्वासियों पर्सों याने 20 जून को अइ तो अध्यात्रा निकाली जाती है और इसा के पूरी में होने वाली रठ्यात रातो अपने आप में अध्यूत होती है जब में गुजरात में था तो मुझे आमदाबाद में होने वाली विशार्व रथे ड congratue में शामल ओने सब्सक्रा and इन रत्यात्राओं में जिस तरह देश भर के हर समाज, हर वर्क के लोग उमरते हैं, वो अपने आप में बहुत अनुकर्णी है, यह आस्ता के साथ ही एक भारत, थ्रेष्ट भारत का भी प्रतिविम होती हैं, इस पावन पुनित आउसर पर आप सभी को मेरी वर से बहुत-बह सिर्वात-प्रधान करें, साथियों, भारतिय परंपरा और संस्कृति से जुड़े उत्सव की चर्चा करते हुए, मैं देश के राजभवनों में हुए दिल्चस्प आयोजनों का भी जरूर उल्लेक करूंगा, अब देश में राजभवनों की पहचान सामाजी और विकास कारियों से होने लगी है, आज हमारे राजभवन, टीबी मुक्त भारत अभ्यान के प्राकृतिक खेती से जुड़े अभ्यान के ध्वजवाहत बन रहे हैं, बीते समय में गुजरात हो, गोवा हो, तिलंगरा हो, महराष्ट हो, सिक्किम हो, इनके स्थापना दिवस को अलग राजभवनों ने जिस उत्सा के साथ सेलिबरेट किया, वह अपने आप में एक मिशाल है, यह एक बहतरीन पहल है, जो एक भारत, स्रेश्ट भारत की भावना को ससक्त बनाती है, साथियों, भारत लोगतंतर की जननी है, मदरब डेमोक्रेसी है, हम अपने लोगतंतरिक आद 25 जुन को भी कभी भूला नहीं सकते, यह वही दिन है, जब हमारे देश पर एमर्जंसी थोपी गई थी, यह भारत के इतिहास का काला दौर था, लाखों लोगों ने एमर्जंसी का पूरी ताकत से विरोत किया था, लोगतंतर के समर्थकों पर उस दौरान इतना अत्याचा किया गया, इतनी यातनाएं दी गई कि आज भी मन से हर उड़ता है, इन अत्याचारों पर, पुलीस और प्रशाशन द्वारा दी गई सजाओं पर, बहुत सी पुस्तकें लिखी गई हैं, मुझे भी संगर्स में गुजरात नाम से किताब लिखने का हुसमें मोका मिला था, कुछ दिनों पहले ही, एमर्जन्सी पर लिखी एक और किताब मेरे सामने आई है, जिसका सिर्षक है, Torture of Political Prisoners in India, एमर्जन्सी के दोरान, छपी इस पुस्तक में वर्णन किया गया है, कि कैसे उस समय के सरकार, लोग तंत्र के रखवालों से क्रूरतम ब्यावार कर रही थी, इस किताब में धेर सारी केस्टरीज हैं, बहुत सारी चित्र हैं, मैं चाहूंगा कि आज जब हम आज़ादी का अमरित महोत्सों मना रहे हैं, तो देश की आज़ादी को खत्रे में डालने वाले ऐसे अपराधों का भी जरूर अवलोकन करें, इसे आज की युवापीडी को लोक तंत्र के माइने और उसकी एहमियत समझने में और ज़्यादा आसारी होगी, मेरे पहरे देश्वासियों, मन की बात रंग बिरंगे मोतियों से सजी एक सुन्दर माला है, जिसका हर मोती अपने आप में अनूठा और अनमोल है, इस कारकम का हर एपिसोड बहुती जीव करता है, यहां उन विशों पर खुल कर चर्चा होती है, जिनके बारे में हमें आम तोर पर कम ही पढ़ने सुनने को मिलता है, हम अकसर देखते हैं कि मन की बात में किसी विशे का जिक्र होने के बाद कैसे अनेक और देश वास्षों को नई प्रेड़ा मिली, हाल है मैं मुझ प्रसित्य भारतिय सास्त्रिय नुत्यांगना आनंदा शंकर जैन का एक पत्र मिला, अपने पत्र में उन्होंने मन की बात के उस एपिशोड के बारे में लिखा है, जिसमें हमने स्टोरी टेलिंग के बारे में चर्चा की थी, उस कारकम में हमने इस फिल्ट से जुड़े ल यह बच्चों के लिए अलग लग भाषाओं की कहानियों का एक बहत्रिन संग्रव है यह प्रयास इसलिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि इससे हमारे बच्चों का अपनी संस्कृति से लगाव और गहरा होता है उन्होंने इन कहानियों के कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियो अपने यूटूब चैनल पर भी अप्लोड किये हैं मैंने आनंदा संकर जैन के इस प्रयास की विशेश तोर पर इसलिए चर्चा की क्योंकि यह देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा कि कैसे देश्वासियों के अच्छे काम दूसरों को भी प् मैं के यही तो हम भारत वाजियों का भू कलेकटिव प्रावर हैं जो देश की प्रक्रति में नई शक्ति भर रही हैं मेरे प्यार देश्वासियों इस बार मन की बात में मेरे साथ इतना ही है अगली बार नए विश्यों के साथ हब से फिर मुलाकात होगी बारिश का समय है इसलिए अपने स्वास्त का खूब ध्यान रखिए संतुलित खाईए और स्वस्त रहिए हां योगा जुरूर कीजिए अब कई स्कुलों में गर्मी की छुटियां भी खत्म होने को है मैं बच्चों से भी कहूंगा कि होमवर्क लास दिन के लिए पैंडिंग ना रखे काम खत्म करिए और निश्चिंत रहिए बहुत बहुत धन्वाद